Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। Daily current affairs में आज हम 28 सितंबर 2022 के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। आप इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में इसी लेक्चर से रिलेटेड आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लें और हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लें। दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, ऐप गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। आपको सर्च करना है Studykar. जैसे ही आप Studykar सर्च करेंगे तो आपको ऐप मिल जाएगा। स्टडी मटेरियल पर जाएंगे तो आपको पीडीएफ मिल जाएगा, इसके अलावा टेस्ट भी मिल जाएगा। तो टेस्ट और पीडीएफ के लिए आप हमारा ऐप जरूर डाउनलोड करें। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके अलावा बेल आइकन भी दबा लें, जिससे आपको समय पर और सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। आज का मोटिवेशन है, बड़ी कामयाबी पाने के लिए छोटे छोटे बदलाव करना बहुत जरूरी है। अगर आपको बड़ी सफलता प्राप्त करनी है तो आपको छोटे छोटे बदलाव करने होंगे। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? Asha Parekh जी को दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। सूचना और प्रसारण मंत्रालय के द्वारा यह जानकारी दी गई है कि 2020 के लिए दादा साहब फाल्के पुरस्कार प्रसिद्ध अभिनेत्री Asha Parekh जी को दिया गया है। ठीक है, तो उन्हें यह पुरस्कार नई दिल्ली में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह में प्रदान किया जाएगा। Asha Parekh जी को उन्नीस सौ बानवे में भारत के चौथे नागरिक सम्मान पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। इसके अलावा उन्हें ग्यारह बार लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी मिल चुका है। ठीक है दोस्तों, तो ये हैं उनकी उपलब्धियां। अब हम उन महिलाओं की बात कर लेते हैं जिनको अब तक दादा साहब फाल्के अवार्ड मिला है। ठीक है दोस्तों, तो देविका रानी जी को उन्नीस सौ उनहत्तर में, रूबी मेयर्स को उन्नीस सौ तिहत्तर में, कानन देवी को उन्नीस सौ छिहत्तर में, दुर्गा खोटे को उन्नीस सौ तिरासी में, लता मंगेशकर को उन्नीस सौ नवासी में, आशा भोसले जी को साल दो हज़ार में दादा साहब फाल्के अवार्ड मिला है और Asha Parekh जी को दो हज़ार बाईस में यह पुरस्कार मिला है। याद रखिएगा, पिछले बाईस साल में किसी भी महिला को दादा साहब फाल्के अवार्ड नहीं मिला था। पिछला अवार्ड जो है वो आशा भोसले जी को साल दो हज़ार में दिया गया था, अब दो हज़ार बाईस में Asha Parekh जी को दिया गया है। ठीक है, अब हम बात करते हैं दोस्तों दादा साहब फाल्के पुरस्कार की। तो उन्नीस सौ उनहत्तर में दादा साहब फाल्के की याद में यह पुरस्कार दिया जाना शुरू किया गया था। ठीक है, तो यह पुरस्कार सूचना और प्रसारण मंत्रालय के द्वारा दिया जाता है और उस व्यक्ति को दिया जाता है जिसने भारतीय सिनेमा के विकास के लिए उल्लेखनीय योगदान दिया हो। दादा साहब फाल्के की बात करें तो भारतीय सिनेमा के जनक कहे जाते हैं।
दोस्तों, इस पुरस्कार में 10 लाख रुपए की राशि दी जाती है और एक स्वर्ण कमल भी दिया जाता है। दादा साहब फाल्के पुरस्कार सबसे पहले उन्नीस सौ उनहत्तर में किसे दिया गया था? देविका रानी जी को दिया गया था। यानी कि वह पहला व्यक्ति कौन है जिसे दादा साहब फाल्के पुरस्कार मिला था? तो वो हैं देविका रानी जी। 2019 में रजनीकांत को दिया गया था और 2018 में याद रखिएगा किसे दिया गया था? अमिताभ बच्चन जी को दिया गया था। दादा साहब फाल्के पुरस्कार सिनेमा के क्षेत्र में भारत का सर्वोच्च पुरस्कार कहा जाता है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट आप नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, किस मंत्रालय द्वारा जलदूत ऐप डेवलप किया गया है? तो ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा जलदूत ऐप को डेवलप किया गया है और इस ऐप के माध्यम से क्या किया जाएगा कि जो गांव है यानी जो विलेज हैं वहां पर जो कुएं होते हैं उनके जल स्तर को मापा जाएगा और इस जल स्तर को मापने का काम कौन करेगा? ग्राम रोजगार सहायक। तो ग्राम रोजगार सहायक एक साल में दो बार मानसून से पहले और मानसून के बाद जल स्तर को मापने का काम करेगा। यहाँ पर दोस्तों पंचायती राज मंत्रालय की बात आई है तो केंद्रीय पंचायत राज मंत्री कौन है? गिरिराज सिंह हैं। और पंचायती राज राज्य मंत्री कौन है? कपिल मोरेश्वर पाटिल। ठीक है, ऐप और पोर्टल की बात आई थी तो दोस्तों अभी हाल ही में सीएम द हैसी पोर्टल मणिपुर में लॉन्च किया गया है। मातृभूमि योजना पोर्टल उत्तर प्रदेश में, जन निगरानी ऐप जम्मू कश्मीर में, कावल उत्पी ऐप तमिलनाडु, उत्सव पोर्टल पर्यटन मंत्रालय के द्वारा, तंबाकू छोड़ो ऐप WHO के द्वारा, डिजिटल संसद ऐप लोकसभा सचिवालय के द्वारा और सारथी ऐप सेबी के द्वारा लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न है, राजा राममोहन राय की एक सौ नवासीवीं पुण्यतिथि कब मनाई गई है? 27 सितंबर को मनाई गई है। 27 सितंबर 2022 को राजा राममोहन राय की एक सौ नवासीवीं पुण्यतिथि मनाई गई है। उनका निधन 27 सितंबर 1833 को इंग्लैंड में हुआ था। जन्म कब हुआ था? 22 मई 1772 को हुआ था। दोस्तों, राजा राममोहन राय भारत के एक प्रसिद्ध समाज सुधारक थे, विद्वान थे। ठीक है, उन्होंने 1814 में आत्मीय सभा की स्थापना की थी और 1828 में ब्रह्म समाज की भी स्थापना की थी। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा जो अंधविश्वास हैं और जो समाज की कुरीतियां हैं उनके खिलाफ भी विद्रोह किसने किया था? राजा राममोहन राय ने किया था। विधवाओं का पुनर्विवाह और महिलाओं के संपत्ति रखने के अधिकार के लिए भी उन्होंने लड़ाई लड़ी थी। महिलाओं की शिक्षा का भी समर्थन किया था। इसके अलावा सती प्रथा के उन्मूलन के लिए भी संघर्ष किया था। ठीक है दोस्तों, तो याद रखिएगा राजा राममोहन राय की पुण्यतिथि कब मनाई जाती है? 27 सितंबर को मनाई जाती है। अगला प्रश्न है, हिताची एस्टेमो ने किस राज्य में भारत का पहला सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया है? तो महाराष्ट्र में किया है। जो हिताची एस्टेमो है यह एक कंपनी है, तो इस कंपनी के द्वारा भारत का पहला सौर ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया है? किस राज्य में? महाराष्ट्र में स्थापित किया है। कहाँ पर दोस्तों? जलगांव में स्थापित किया है। तो इसकी क्षमता कितनी है? तीन मेगावाट की। कितनी है दोस्तों? तीन मेगावाट की इसकी क्षमता है और तैंतालीस हजार तीन सौ एक वर्ग एरिया में यह फैला गया, फैला हुआ है। और जो हिताची एस्टेमो है ये मार्च 2023 तक एक्स्ट्रा 1.5 मेगावाट का सौर ऊर्जा संयंत्र चालू करेगा, यानी कि यहाँ पर 1.5 मेगावाट का अतिरिक्त सौर ऊर्जा संयंत्र भी स्थापित करेगा। कौन? हिताची एस्टेमो। दोस्तों यहाँ पर पहले की बात आई है, यानी भारत में पहला सौर ऊर्जा संयंत्र वहां पर स्थापित किया गया है। तो अब हम पहले की बात कर लेते हैं जो कि भारत में पहली घटनाएं हुई हैं। तो हर घर जल प्रमाणित भारत का पहला राज्य कौन है? गोवा है। भारत का पहला स्वदेश निर्मित विमान वाहक पोत है कौन है? आईएनएस विक्रांत है। अपनी खुद की इंटरनेट सुविधा वाला पहला राज्य कौन है? केरल है। भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति कौन है? द्रौपदी मुर्मू है। भारत की पहली बालिका पंचायत का गठन किस राज्य में हुआ? गुजरात में। जैव विविधता रजिस्टर पाने वाला भारत का पहला मेट्रो शहर कौन है? कोलकाता है। देश का पहला ग्रीन फील्ड अनाज आधारित एथेनॉल संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया? पूर्णिया बिहार में स्थापित किया गया। दोस्तों अब हम Current Affairs का रिवीजन भी कर लेते हैं, यानी जनवरी 2022 के जो भी इंपॉर्टेंट Current Affairs थे उनको रिवाइज कर लेते हैं। दोस्तों इस साल यानी 2022 में 29 बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार दिया गया था। कितने बच्चों को? 29 बच्चों को। तो ये फिगर आप याद रखिएगा। लद्दाख टीम ने नौवीं महिला राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप 2022 का खिताब जीता है। ठीक है दोस्तों, तो नौवीं महिला राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप किसने जीती है? लद्दाख की टीम ने जीती है। इस साल यानी 2021 के लिए आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर किसे चुना गया था? स्मृति मंधाना को। ठीक है, ICC men's cricketer of the year किसे चुना गया था? शाहीन अफरीदी को, जो कि पाकिस्तान के थे। ICC umpire of the year किसे चुना गया था? मराइस एराइसमस को। राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को मनाया गया। भारतीय राष्ट्रीय पर्यटन दिवस कब मनाया गया? 25 जनवरी को। और गुड डॉट ने नीरज चोपड़ा को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया था जनवरी 2022 में। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट करिएगा। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री मोदी हाल ही में किस देश की यात्रा पर गए हैं? तो वो जापान की यात्रा पर गए हैं। तो दोस्तों प्रधानमंत्री जापान की यात्रा पर गए हैं, क्यों गए हैं? क्योंकि पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे का राजकीय अंतिम संस्कार किया गया है, तो उस अंतिम संस्कार में भाग लेने के लिए वो जापान पहुंचे हैं। जापान की जो कैपिटल है टोक्यो, वहां पर वो गए हैं।
हुआ क्या था कि 8 जुलाई 2022 को संसदीय चुनाव के लिए प्रचार करते हुए शिंजो आबे की गोली मारकर के हत्या कर दी गई थी। तो अब उनका राजकीय अंतिम संस्कार किया गया है, तो उसी में शामिल होने के लिए पीएम मोदी वहां पर गए थे। दोस्तों, शिंजो आबे के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। तो वो जापान के पूर्व प्रधानमंत्री हैं और 2017 में उन्होंने भारत की यात्रा की थी। कब? जब भारत में पहली बुलेट ट्रेन की नींव रखी गई थी और पहली बुलेट ट्रेन की नींव अहमदाबाद से मुंबई तक रखी गई थी। वह 2014 में गणतंत्र दिवस परेड में मुख्य अतिथि के रूप में भी शामिल हुए थे। 2007 में उन्होंने भारतीय संसद को संयुक्त जो अधिवेशन हुआ था उसको संबोधित भी किया था और 2021 में उन्हें भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार यानी पद्म विभूषण भी दिया गया था। तो ये कुछ उपलब्धियां हैं किसके नाम? शिंजो आबे के नाम। दोस्तों, जापान की बात आई है तो जापान की कैपिटल क्या है? टोक्यो है, ठीक है। और जापान को निहोन या निप्पॉन के नाम से भी जाना जाता था। यह पूर्वी एशिया में पश्चिमी प्रशांत महासागर में स्थित एक द्वीप समूह है, यानी बहुत सारे द्वीपों से बना हुआ है कौन? जापान, ठीक है। इसका सबसे ऊंचा पर्वत कौन है दोस्तों? फूजी पर्वत है। क्या नाम है उस पर्वत का? फूजी पर्वत। और जो होन्शु द्वीप है, कौन सा द्वीप दोस्तों? होन्शु द्वीप, ये आप देख पा रहे हैं। तो ये होन्शु द्वीप जापान का सबसे बड़ा द्वीप है। प्रधानमंत्री कौन है वर्तमान में? फुमियो किशिदा है। राजधानी तो आप सभी को पता है टोक्यो है। और यहाँ की जो करेंसी है उसका नाम क्या है? एन है। अगला प्रश्न है, बंडारू विल्सन बाबू हाल ही में किस देश में भारत के राजदूत बने हैं? तो वो मेडागास्कर में भारत के राजदूत नियुक्त किए गए हैं। भारतीय विदेश सेवा के ऑफिसर हैं बंडारू विल्सन बाबू, तो उन्हें मेडागास्कर गणराज्य में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है। अभी वर्तमान में जो विल्सन बाबू हैं वो विदेश मंत्रालय में संयुक्त सचिव के पद पर काम कर रहे हैं। दोस्तों, अभी हाल ही में जो राजदूत नियुक्त किए हैं, चलिए इनको भी डिस्कस कर लेते हैं। प्रकाश चंद्र को इरिट्रिया में, विक्रम दोराई स्वामी को ब्रिटेन में, नागेश सिंह को थाईलैंड में, संजय वर्मा को कनाडा में और सुधाकर दलेला को भूटान में नियुक्त किया गया है राजदूत के रूप में, ठीक है। अब यहाँ पर बात आई है मेडागास्कर की, तो ये आप मैप में देख पा रहे हैं, ये है मेडागास्कर जो कि इंडियन ओशियन में स्थित है। किसमें है दोस्तों? इंडियन ओशियन में। और इसकी जो कैपिटल है वो है अंताना नारिवो। क्या है? अंताना नारिवो है। और यह हिंद महासागर में अफ्रीका के पूर्वी तट पर स्थित है। ये अफ्रीका महाद्वीप दिखाई दे रहा है, तो अफ्रीका के पूर्वी तट पर स्थित कौन है? मेडागास्कर है, ठीक है। और यह एक द्वीपीय देश है, यानी द्वीप के रूप में है, यानी यह जो पूरा देश है ये एक द्वीप के रूप में है। और विश्व का चौथा सबसे बड़ा द्वीप कौन है? मेडागास्कर है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट करिएगा।
अगला प्रश्न है, विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 27 सितंबर को। कब मनाया जाता है? 27 सितंबर को मनाया जाता है। इसकी थीम क्या है? रीथिंकिंग टूरिज्म। क्या है? 2022 की थीम रीथिंकिंग टूरिज्म जो है इसकी थीम है। ठीक है दोस्तों, तो 1980 में पर्यटन दिवस मनाने की शुरुआत की गई थी। और राष्ट्रीय पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है भारत में? याद रखिएगा 25 जनवरी को। कब मनाया जाता है? 25 जनवरी को। विश्व पर्यटन दिवस 27 सितंबर को, राष्ट्रीय पर्यटन दिवस 25 जनवरी को। 26 सितंबर को कौन सा दिवस? विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस मनाया गया है। 26 सितंबर को विश्व मूक बधिर दिवस मनाया गया है। 25 सितंबर को सामाजिक न्याय दिवस और इसके अलावा 23 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस भी मनाया गया है। 21 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस और विश्व अल्जाइमर दिवस भी मनाया गया है। तो ये सभी पॉइंट आप नोट करिएगा। अगला प्रश्न है, किस राज्य को आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? तो उत्तर प्रदेश को सम्मानित किया गया है। तो उत्तर प्रदेश को स्वास्थ्य सुविधा रजिस्टर में विभिन्न स्वास्थ्य सुविधाओं को जोड़ने के लिए आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। दोस्तों 27 सितंबर 2021 को हुआ क्या था कि भारत सरकार ने आयुष्मान भारत डिजिटल स्वास्थ्य मिशन की शुरुआत की थी और इस मिशन का जो लक्ष्य था वो था सभी नागरिकों को एक डिजिटल स्वास्थ्य आईडी प्रदान करना, जिसके माध्यम में जिसके माध्यम से उस कार्ड में यानी उस आईडी कार्ड में उसका सभी मेडिकल रिकॉर्ड होगा, यानी जिस भी नागरिक को यह प्रदान किया जाएगा उसमें उसका सभी मेडिकल रिकॉर्ड उपलब्ध होगा। अगला प्रश्न है, किस राज्य की कैबिनेट ने राज्य में ऑनलाइन जुए को नियंत्रित करने की मंजूरी दी है? तो तमिलनाडु की जो कैबिनेट है उसने ऑनलाइन गैम्बलिंग को रोकने के लिए एक कैबिनेट में अध्यादेश जारी किया था और उसकी अब मंजूरी मिल चुकी है और राष्ट्रपति जी जो राज्यपाल हैं उनकी भी सहमति मिल गई है। ठीक है दोस्तों, तो अब तमिलनाडु में जो ऑनलाइन गैम्बलिंग होती है उसको नियंत्रित किया जा सकेगा। बात आई है तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों दक्षिण भारत का राज्य है और क्षेत्रफल के हिसाब से यह भारत का दसवां सबसे बड़ा भारतीय राज्य है और जनसंख्या के हिसाब से ये छठवां सबसे बड़ा राज्य है भारत का। कैपिटल क्या है? चेन्नई है। राज्यपाल कौन है? आर एन रवि हैं। और मुख्यमंत्री कौन है? एम के स्टालिन है। गठन कब हुआ था? 26 जनवरी 1950 को। याद रखिएगा, मुफ्त नाश्ता योजना किस राज्य में शुरू की गई है अभी हाल ही में स्कूली बच्चों के लिए? तो ये तमिलनाडु में शुरू की गई है। अगला प्रश्न है, मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने किस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से फ्लाई बिग उड़ान का उद्घाटन किया है? तो जो बीर टिकेंद्रजीत अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है मणिपुर में, तो वहां पर उन्होंने फ्लाई बिग उड़ान का उद्घाटन किया है।
तो मणिपुर के मुख्यमंत्री कौन है? एन बीरेन सिंह। तो उन्होंने वीर टिकैंद्रजीत अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर इम्फाल से अरुणाचल प्रदेश के तेजू के लिए एक फ्लाई बिग उड़ान का उद्घाटन किया है। यह सेवा उड़ान योजना के तहत शुरू की गई है। बात करते हैं उड़ान योजना की, तो इसको लॉन्च कब किया गया था? 2016 में, 21 अक्टूबर 2016 में इसको लॉन्च किया गया था। और इसको प्रारंभ कब किया गया था? 27 अप्रैल 2017 में। किस मंत्रालय के अंतर्गत है ये उड़ान योजना? तो नागरिक उड्डयन मंत्रालय के अंतर्गत आती है। इसका काम क्या है दोस्तों? छोटे छोटे पोर्ट बनाना, यानी जो हवाई अड्डे हैं उनका विकास करना। तो ये थे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन। अब आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो उसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। दादा साहब फाल्के पुरस्कार की शुरुआत कब की गई थी? 1927, उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ बावन या उन्नीस सौ इक्यावन में? तो दोस्तों ये सभी आपके सामने ऑप्शन है, तो राइट आंसर जो भी हो वो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। पीडीएफ डाउनलोड करना हो तो आपको ऐप पर मिल जाएगा। और ऐप पर दोस्तों मंथली current affairs का पीडीएफ, हाल ही में जो नियुक्तियां हुई हैं, साइंस के 1000 से अधिक प्रश्नों का पीडीएफ, ये सभी पीडीएफ आपको ऐप पर उपलब्ध हैं, तो उनको भी डाउनलोड कर सकते हैं। लेक्चर पसंद आया हो तो आप इसे लाइक कर दें, शेयर कर दें सभी दोस्तों को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। जय हिंद, वंदे मातरम।